वर्षो पहला बाजूना गाम कटो शणनों एक स्रावक अराते तिर्थनी अंदर दंदा माट्या हो एक दिन की बात साम को थोड़ा लेट हो गया साम को लेट हो चुका था घर जाना अब मुश्किल था सोचा कि मैं आज राते में ही सो जाएं सो गया रात को एक सपना है देवता ने वह सपना दिया इस दर्थी के नीचे भगवान का तीरत है उसे बाहर निकाले उसमें हस दिया मेरे जैसे मुफलिष को इतने बड़े तिर्थ का सपना कहा से है हस के बाद पूरी दुबारा उसे यही राते तिर्थ में आना हुआ सोया था वापस सपना बुजुर्बों से बात की कटोशन जाकर अपने संध में वडिलों से बात जी की मुझे ऐसा सपना है याद रखना अच्छे सपने देव को कहना गुरू को कहना देव और गुरू ना मिले तो गाई के समाल के संध को बात की संध ने का चलो अपन राते च और जीस जगह सपने में आती गए वही जगह को खुदा के देख लेगे जो जगह सपनों में आती थी उस जगह को खुदा आई जब चालू कि अश्चरे लगेगा पूरे का पूरा बावंज जिनारे नीचे से बाहर है लेकिन बड़े अस्चरे के बाद ये थी कि एक भी मूर्ती नहीं थी सिंकाड के बीना मोबाईल के इसा होता है बैसे मुर्ती के बीना मंदीर होता है सही बात मंदीर है मुर्ती नहीं है सोचा मंदीर है तो पूर्ती होनी ही चाहिए कि वापस प्रार्ख्राद कि यह भगवान कि आप जहां पे विराजमान हो हमें सुकुन दो संकेत दो पहु मांग के साथ हम आपको पार लिए वापस सुकुन मिला संकेत मिला खुदाई की अंदर से अठारा प्रतीमा बाहर लिखा है संप्रती महराजा के समय की यह प्राचिन अठारा प्रतीमा है मतलब यह हुआ भगवान नेमीनाद 200 साल पुराने है माता सरस्वती 700 साल पुरानी है और यह मंदीर आज से 500 साल पहले अभी अभी इसका जिर्नोधार हुआ अब जो आप देख रहे हो तो जिर्नोधार वारत में रातेज को देख रहे हो पहले किसी ने देखा है रातेज को ऐसे इस रातेज में कहा जाता है कि मा सरस्वती 700 साल पुरानी यह प्रतीमा बहुत जमतकारी प्रतीमा इस प्रतीमा के आगे यदि जाब किया जाए ध्यान किया जाए आज भी यह प्रतीमा अपने माध्यम के द्वारा हमारे ज्यानावरन कर्म के शवप्षम में निमित बन साथी आईए इच्छा तो ऐसी ही थी कि वहीं जाप करें वहीं ठ्यान करें लेकिन यह पोना भाब का पंडाल बर चुका है उसके सामने तीरत तो छुटा पड़ जाए तो हमने एमदाबाद सुकृत सेंटर से मा सरस्वती की प्रतीमा मंदा इस प्रतीमा की के सामने आज तक हजारों लोगों ने साधना की जैसे संखेश्वर की प्रतीमा के सामने वाज सरस्वती जी के सामने आज से दस साल पहले भिवंडी के अंदर यह प्रतीमा का निर्मान हुआ अब मानोंगे दस साल के अंदर हजारों लोगों ने इस प्रतिमा के सामने साधना करके मुर्थी को चार्ज करते हैं ऐसे प्रमाक्मा और ऐसी यह प्रतिमा के सामने आज का यह मंगल में कारिकरम सुरू होने जा रहा है यहाँ पर बैठे हूँ यह सभी से पूछना चाहता हूँ जदी महलक्षमी जी का पूजन होता है और मैंने कहा होता तो ड्रेस कंपल सरी है तो क्या करते हैं तो कड़ी कलोल जैने नहुपर लई आ हूँ मतलब यह गए कि हमें सरस्वती में जीतना इंट्रेस्ट है उससे भी ज्यादा किसमें इंट्रेस्ट है लेकिन याद रखना सुरीमंत्र का जब जाब होता है तब पांच देवताओं का भी जाब किया जाता है पूजन किया जाता है उसें पांच पिठीका कहीं जाती है पाँपुठीका में पहली पिठीका कौन है मानुब़ी, सरस्वत, लक्समी जी नहीं है, लक्समी जी का नंबर तीसरा है, वाणी, खृभुवन, स्वामीनी, स्री देवी, यक्सराज, गणी पीटा, और चोसर इंद्र वगेरे, ऐसी पाँठ पिठीका, पंचन पिठीका, महां से होगी मासरस्वती से इसलिए आज यहां पर मासरस्वती की साधना इनके त्वारा सम्य ज्ञान की उपासना का आयोजन दिया गया है